क्वेश्चन नंबर 11.10 करेंगे। ये ether पार्ट का है। तो इस क्वेश्चन में आप अगर आप थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा, थोड़ा सा इंपॉर्टेंस है। जो ether पार्ट है, यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन जरूर मिलेगा, बट थोड़ा सा आपको समझदारी से क्वेश्चन करना पड़ेगा। इजी रहेगा पर थोड़े आपको समझदारी दिखानी पड़ेगी तभी होगा। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। देखो यहाँ पर, write the reaction of William synthesis of two ethoxy three methyl pentane starting from ethanol and three methyl pentanol two ol, इससे बनाना है। अगर आप थोड़ा ध्यान से देखें, आपको बनाना क्या है, two ethoxy three methyl pentane. तो पेंट का मतलब कितने हो गए, पाँच कार्बन हो गए। पेंट का मतलब कितने हो गए, पाँच कार्बन हो गए। यहाँ पर देखोगे आप बन गया ना पेंटेन, एक दो तीन चार पाँच। आप नंबरिंग दे दो, एक दो तीन चार पाँच। आपने नंबरिंग दे दी वन टू थ्री फोर फाइव। तो टू पे तो क्या करना, इथोक्सी, ये बना दिया हमने। और थ्री पे क्या है, मिथाइल, क्या है, मिथाइल है। यहाँ पर हमने क्या लगा दिया, सी एच थ्री। बाकी वैलेंसी पूरी कर देते हैं। तो आप लोगों ने ये ether बनाना है, और ये ether बनाना किससे है, और ये ether बनाने के लिए आपको सिर्फ ये है, एक तो इथेनॉल है, एक तो आपके पास क्या है, इथेनॉल है, और दूसरा आपके पास क्या है, थ्री मिथाइल पेंटेनॉल है। ये हमारे पास पेंटेनॉल हो गए, टू पे ओ एच और थ्री पे क्या है, मिथाइल ग्रुप है। वैलेंसी पूरी कर देते हैं। ये कह रहा है कि आपने इन दोनों से इसको बनाना है, प्रिपेयर करना है। अब कैसे प्रिपेयर करोगे, तो सोच के देखो भाई, इसे नाम भी बोलते हैं विलियम सिंथेसिस रिएक्शन। अगर नाम नहीं बोलता तो बन भी जाता, डायरेक्ट बन जाता, बट नाम बोलने से थोड़ा सा उन्होंने उन्होंने थोड़ा सा इसमें एक क्रिएटिविटी, एक एनालाइज पार्ट ऐड किया है। अब उन्होंने विलियम सिंथेसिस बोला है तो आपको याद आना चाहिए विलियम सिंथेसिस रिएक्शन होती किसके बीच में है, एक तो एल्काइल हैलाइड और एक एल्कोक्साइड के बीच में। आप पढ़ चुके हैं, जिन बच्चों ने पढ़ा होगा, जो विलियम सिंथेसिस रिएक्शन है वो दो के बीच में होती है, एक एल्काइल हैलाइड हेलोएल्केन और दूसरा एल्कोक्साइड। बट यहाँ पर तो दोनों स्टार्टिंग मटेरियल वो है ही नहीं, कैसे हो गई? तो हम बनाएँगे, हम क्या करेंगे, उनको बनाएँगे। तो इसकी रिएक्शन तो हम कर देंगे S O C L two से।
जब S O C L two से करोगे तो ये बन जाएगा C H three C H two C L, और इसकी रिएक्शन हम कर देंगे एन ए से। जब सोडियम से रिएक्शन हम इसकी करेंगे, सोडियम से रिएक्शन इसकी हम करेंगे तो आपको पता ही ये Alcohol है, Alcohol सोडियम के साथ रिएक्शन करके सोडियम एल्कोक्साइड बनाएगा और यहाँ पर एच टू गैस क्या हो जाएगी, रिलीज हो जाएगी। तो आपके पास ये बन के आ जाएगा C H three C H two C H, बाकी एज it is रह जाएगा सी एच, और यहाँ पर ओ एन ए बन जाएगा और ये आ जाएगा सी एच थ्री, ये बन के आ जाएगा। अब आपको पता है, देखो एक तो एल्काइल हैलाइड भी हो गया और एक सोडियम एल्कोक्साइड भी हो गया। बस कुछ नहीं करना, यहाँ से सी एल और यहाँ से N A, N A C L निकल जाएगा और ये दोनों पार्ट यहाँ पर अटैच हो जाएगा, तो बन गया हमारा two ethoxy three methyl pentane बन गया। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन बनता है वो क्वेश्चन ये बनता है, सर आपने यहाँ पर इसको S O C L two से रिएक्शन कराया, सी एल लगाया, आप इसको भी तो S O C L two से रिएक्शन करा के ये बना सकते थे हेलो एल्केन, और इसको सोडियम के साथ रिएक्शन करके एल्कोक्साइड बना सकते थे, बिल्कुल सही बना सकते थे। बट हमें एक पॉइंट याद रखना है, विलियम सिंथेसिस रिएक्शन में एक लिमिटेशन है, only primary alkyl halide give this reaction. अगर मैं यहाँ पर हेलोजन एसिड से S O C L two से रिएक्शन करा देता तो यहाँ पर ओ एच की जगह क्या बन जाता, सी एल, और जो सी एल अटैच होता है वो सेकेंडरी होता है, एल्काइल हैलाइड होता है, और सेकेंडरी और tertiary alkyl halide always elimination reaction देते हैं, ये ऑलवेज बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन देंगे। यहाँ पर एलिमिनेट होगा, वहाँ पर ether फॉर्मेशन नहीं होगा। तो यही मैं स्टार्टिंग करता हूँ, थोड़ा सा हमें ध्यान रखना पड़ेगा इस टाइप के क्वेश्चन में आपको। अब हम क्वेश्चन नंबर 11.11 करेंगे। ये क्वेश्चन भी बहुत ईजी है, पर थोड़ा सा हमें ध्यान से करना पड़ेगा। इस क्वेश्चन में आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा क्या पूछा गया है। इसमें पूछा गया है कि आपके सामने दो रिएक्शन है, इन दोनों रिएक्शन में से किस में वन मिथॉक्सी फोर नाइट्रोबेंजीन बनेगा, मतलब इन दोनों रिएक्शन से कौन सी रिएक्शन पॉसिबल है जिससे वन मिथॉक्सी फोर नाइट्रोबेंजीन बनेगा। मतलब इन दोनों रिएक्शन से यही प्रोडक्ट बनना चाहिए, इन दोनों रिएक्शन से यही प्रोडक्ट बनना चाहिए। ये होता है four nitro one methoxy benzene. अब ये कह रहा है कि इनमें से कौन सी रिएक्शन ये प्रोडक्ट देगी, आप कहना है दोनों रिएक्शन ये प्रोडक्ट देगी, both are given this reaction, both are given this reaction and product.
दोनों रिएक्शन रिएक्ट होके हमें ये प्रोडक्ट देगी। अब आप कहोगे सर अच्छा क्यों, और रीजन भी पूछा भाई। अगर देखा जाए तो ये रिएक्शन तो बहुत ईजी है होनी। एक तो इलेक्ट्रो विड्राइंग ग्रुप अटैच है पैरा पे, और आपको पता है जब पैरा कोई ग्रुप अटैच होता है वो अपना इफेक्ट सबसे स्ट्रॉन्ग शो करता है। तो यहाँ से एन ए और या बी आर रिमूव हो जाएगा और ये सी एस थ्री यहाँ पर अटैच होके ether बना देगा, एरोमेटिक ether बना देगा। बहुत ईजी है क्योंकि यहाँ से बॉन्ड ब्रेक होना ईजी है, क्योंकि इलेक्ट्रो विड्राइंग ग्रुप यहाँ से इलेक्ट्रॉन विड्रा करेगा, इसमें तो हमें कोई सोचने की जरूरत है ही नहीं। बट जो सेकंड पार्ट आता है ये हेलोजन इस बेंजीन के अटैच है, और जबकि हमारे पास जो हेलो एरीन आता है वो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के टूवर्ड लेस रिएक्टिव होता है। मतलब halo arene nucleophilic substitution reaction बहुत कम देता है, बहुत हाईली कंडीशन पे, ड्रास्टिक कंडीशन पे देता है। तो ये तो नहीं देना चाहिए, देगा क्योंकि इसके पैरा पोजीशन पे N O two group attach है। ये एक इलेक्ट्रो विड्राइंग ग्रुप अटैच होता है, ये यहाँ से इलेक्ट्रॉन को विड्रा करेगा तो यहाँ पर कार्बन और ब्रोमीन के बीच में बॉन्ड वीक हो जाएगा, और जैसे बॉन्ड वीक होगा तो यहाँ से इजीली ब्रेक होगा और यहाँ से N A B R remove हो जाएगा और हमारे पास ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन पॉसिबल होगी। तो दोनों ही रिएक्शन हमें वन मिथॉक्सी फोर नाइट्रोबेंजीन हमें देगा। तो ये दोनों रिएक्शन पॉसिबल है यहाँ पर।